तो इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप live streaming कैसे कर सकते हैं आपके mobile के pubg या फिर कोई भी दूसरे gameplay की, जिसमें आपकी खुद की आवाज़, आपके टीममेट्स की आवाज़, गेम का इंटरनल साउंड सुने आएगा और आप साथ ही साथ वॉइस चैट भी कर सकते हैं आपके दोस्तों के साथ में। आपको कोई भी capture card जैसे elgato वगैरह लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सब कुछ हम बस 300 रुपए के बजट में करने वाले हैं। बट आपको एक पीसी या लैपटॉप लगेगा ही लगेगा, क्योंकि बिना उसके एक स्टेबल लाइव स्ट्रीम नहीं हो सकती। आपको लग रहा होगा कि आप ऑमलेट आर्केड या फिर कोई दूसरी ऐप डाल के आपके फोन से लाइव स्ट्रीमिंग कर लेंगे, बट यार pubg जैसे हेवी प्रोसेसर सेंट्रिक गेम के लिए ऐसा करना पॉसिबल नहीं है। और अगर आपने फोन से डायरेक्ट लाइव स्ट्रीम करने का ट्राई भी किया तो एक तो आपकी खुद की आवाज़ सुने नहीं आएगी स्ट्रीम में, और या फिर आपके गेम का इंटरनल साउंड सुने नहीं आएगा, और इसके अलावा ओवर हीटिंग, लैग का इशू तो होगा ही होगा। सो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और इस वीडियो के जो Time stamps है वो सभी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सो एक स्टेबल लाइव स्ट्रीम 300 रुपए के बजट में करने के लिए आपको ये सब चीज़ें चाहिए:
Headphones, चार्जिंग cable, एक लैविलियर या collar mic, aux cable, 3 pole audio splitter और एक USB sound card.
ये सभी चीज़ें आपको आसपास के लोकल मार्केट में 300 रुपये से भी कम में मिल जाएगी, और चाहे तो आप डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से भी इसे खरीद सकते हैं। सो आप कोई भी लाइव स्ट्रीम अगर देखेंगे कहीं पे भी तो वहाँ पे दो ही चीज़ें रहती है। एक तो वीडियो चल रहा है जिसमें आप गेम देख रहे हैं बेसिकली, और जो ऑडियो है उसमें दो चीज़ें आपको सुनने आती है। एक तो गेम का साउंड सुने आता है हमें, और दूसरी जो स्ट्रीमर की आवाज़ है वो सुने आती है। सो ये वीडियो भी दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, वीडियो एंड ऑडियो। सो जो हमारे फोन की स्क्रीन है जिसमें हमारा गेम चल रहा है उसे हमें हमारे कंप्यूटर में भेजना है या फिर मिरर करना है बेसिकली। इसके लिए हम यूज़ करने वाले एक सॉफ्टवेयर जिसका नाम है Apower mirror. मैं आपको पहले ही बता दूं कि एक पेड सॉफ्टवेयर है। वैसे आपको इसका क्रैक यूट्यूब पे मिल जाएगा, बट मैं ऐसा करने के लिए आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि यार अगर आप इसे खरीदेंगे तो जो इसका डेवलपर है उसे सपोर्ट मिलेगा और वो इस सॉफ्टवेयर को इसी तरह से इंप्रूव करता रहेगा। वैसे दूसरा सॉफ्टवेयर भी है जैसे विंडोज़ कनेक्ट, जो हमारे विंडोज़ 10 में प्री इंस्टॉल्ड रहता है, बट यार वो मुझे थोड़ा स्लो और लैगी लगा करके मैं ये सॉफ्टवेयर प्रेफर कर रहा हूँ। सो इस सॉफ्टवेयर को ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पे दो ऑप्शंस मिल जाते हैं। पहला ऑप्शन है वाईफाई, जिसमें आपको दोनों डिवाइसेस को सेम वाईफाई नेटवर्क पे कनेक्ट करके मिररिंग करना है, और दूसरा ऑप्शन है USB के थ्रू। हम यहाँ पे USB use करने वाले हैं क्योंकि कंपेयर टू वाईफाई थोड़ी लैटेंसी कम रहेगी और जो फोन का प्रोसेसर है उस पर स्ट्रेस भी कम पड़ेगा।
सो सबसे पहले जो आपका फ़ोन है उसे आपको कंप्यूटर से कनेक्ट करना है एक USB cable use करके, और इसके बाद में आपको फाइल एक्सेस की परमिशन दे देना है। इसका यूजुअली पॉपअप आता है USB cable को कनेक्ट करते ही। सो USB cable use करके स्क्रीन मिररिंग करने के लिए हमें USB debugging on करना पड़ेगा। सो इसके लिए आपको अबाउट phone में जाना है, जहाँ पे सॉफ्टवेयर इन्फो दी रहती है, और वहाँ पर आपको बिल्ड नंबर देखने को मिलेगा, उस पर 4-5 बार क्लिक करना है और ऐसा करते ही आपका डेवलपर्स मोड ऑन हो जाएगा। अब इसके बाद में बैक जाइए और आपको सेटिंग्स में डेवलपर्स ऑप्शन दिखेगा, और फिर उस पर क्लिक करने के बाद में फिर वहाँ पे आपको ढूंढना है USB debugging और उसे बस सिंपली ऑन कर दीजिए।
जो लोग Xiaomi या MI का फ़ोन यूज़ करते हैं, ये सेटिंग उन लोगों के लिए है। सो आपको डेवलपर्स मोड को स्टार्ट करने के लिए MIUI version पे क्लिक करना पड़ेगा इंस्टेड ऑफ बिल्ड नंबर। और जैसे ही आपने USB debugging को स्टार्ट किया डेवलपर्स मोड में जाके, फिर वहाँ पे आपको नीचे में थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद में इंस्टॉल वाया USB का ऑप्शन दिखेगा, आपको उसे भी ऑन करना है। सो ये सब कुछ करने के बाद में Apower mirror की एक फ्री ऐप आती है प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पे, सो उसे वहाँ से इंस्टॉल करके ओपन कर लो। सो यहाँ आपको कोई ज़्यादा सेटिंग्स करना नहीं है, बस सिंपली ये जो ब्लू कलर का आइकन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करके आपको USB select कर लेना है। अभी आपको जो PC में हमने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया था Apower mirror का, उसे ओपन कर लो और वहाँ पर आपको USB connection देखने को मिलेगा, उस पर क्लिक करना है अभी। और जैसे ही आप ये करेंगे आपको नीचे में आपके डिवाइस का नाम दिखेगा और अब उसके ऊपर आपको क्लिक करके आपके डिवाइस को कनेक्ट कर लेना है।
सो अभी आप देख सकते हैं जो हमारे फ़ोन की स्क्रीन है वो हमारे कंप्यूटर में विजिबल है। अभी इसे हमें स्ट्रीम करने के लिए एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा जिसका नाम है Streamlabs OBS। ये एक टोटली फ्री सॉफ्टवेयर है।
सो OBS को ओपन करने के बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह के यहाँ पे मेन्यूज़ दिए हुए हैं और बहुत ही सिंपल सा सेटअप है, बिल्कुल भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले सीन का जो ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पे आपको ऐड करना है एक न्यू सीन और इसका आप नाम रख सकते हैं PUBG live या आपके हिसाब से कुछ भी। अब इसके बाद में हमें एक सोर्स ऐड करना है हमारे Apower mirror के विंडो का, ताकि हमें हमारी स्क्रीन दिखे OBS में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सोर्सेस लिखा हुआ है और वहाँ पे हम ऐड कर देंगे इसे सिंपली। और यहाँ पे आपको विंडो कैप्चर सिलेक्ट करना है और अब इसका आप नाम रख सकते हैं Apower। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे Apower mirror की जो विंडो है उसे सिलेक्ट करना है जो है Apower mirror main. और आप जैसे ये करेंगे हमारी जो स्क्रीन है यहाँ पे आपको दिख रही है। अभी ये जो स्क्रीन है वो थोड़ी छोटी दिख रही है तो आप इसे थोड़ा एडजस्ट कर सकते हैं इस तरह से एंड थोड़ा इसे मिडल में कर दीजिए।
सो अभी आप देख सकते हैं जो हमारा गेम है वो Streamlabs OBS में दिख रहा है और आप चाहे तो इसे अभी स्ट्रीमिंग करना स्टार्ट कर सकते हैं। बट यार उससे पहले हमें हमारा जो गेम का इंटरनल साउंड है और जो खुद की आवाज़ है वो भी हमें स्ट्रीम में डालना पड़ेगा। सो अब हम सेकंड पार्ट देखेंगे जो है ऑडियो। सो गेम का इंटरनल साउंड स्ट्रीम में डालने के लिए आपको इस तरह का 3 पोल Audio Splitter लेना है और उसे आपके फ़ोन के headphone jack में लगा दो। और अगर आपके इसमें headphone jack नहीं है तो आप एक adapter यूज़ कर सकते हैं। अभी splitter के एक पोर्ट में आपको aux cable को लगाना है और अब ये जो aux cable का दूसरा एंड है वो हमारे PC या लैपटॉप के माइक वाले पोर्ट में लगेगा। और जो लोग PC use करते हैं उनके PC के बैक साइड में आपको 2-3 पोर्ट्स देखने को मिलेंगे, तो आपको माइक वाले इसमें इस aux cable को लगाना है। और जो लोग लैपटॉप यूज़ करते हैं उनके लैपटॉप में एक ही पोर्ट रहता है हेडफोन लगाने के लिए। सो ऐसे में आपको वहीं पे इस aux cable को लगाना है और आप जैसे ही इसे लगाएंगे आपके लैपटॉप में ऐसा ऑप्शन दिखेगा आपको और उस ऑप्शंस में आपको लाइन इन सिलेक्ट करना है। और जिन लोगों के इसमें कोई मिसलिनियस एरर आ रहा हो या फिर जो ऑक्स का इनपुट है वो ख़राब हो तो आप इस तरह का USB sound card use कर सकते हैं और उसके माइक वाले पोर्ट में आपको बेसिकली aux cable को लगाना है एंड then ये फिर USB में आपको इसे प्लग कर देना है। सो इस aux cable से हमारे गेम का इंटरनल साउंड सुने आएगा हमारे स्ट्रीम में। अभी आपको OBS में इसे कैसे ऐड करना है वो देखते हैं।
सो यहाँ पर हमें एक और सोर्स ऐड करना पड़ेगा अभी इसके लिए और यहाँ पे हम सिलेक्ट करने वाले हैं ऑडियो इनपुट कैप्चर और आपको इसका सोर्स ऐड कर देना है और आप इसको नेम रख सकते हैं ऑक्स इन करके।
यहाँ पे मैं high definition audio device select कर रहा हूँ क्योंकि वही मेरा aux cable का इनपुट है और मे बी आपके पीसी या लैपटॉप में एक आधी बार कुछ नाम अलग भी रह सकता है। सो ये जो aux cable है इसकी आप थोड़ी लेवल एडजस्ट कर दीजिए यहाँ से और आपको उसे थोड़ा कम कर देना है ताकि जो बैकग्राउंड नॉइज़ हो वो कम हो जाए। और अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही मैं यहाँ पे गन चला रहा हूँ तो वहाँ पे लेवल उसकी वेवफॉर्म बढ़ रहा है और इससे एक तरह से आप चेक कर पाएंगे कि क्या आपका इंटरनल साउंड रिकॉर्ड हो रहा है और आपका कनेक्शन प्रॉपर है कि नहीं।
और यहाँ पे जो Audio Splitter है उसमें दूसरा पोर्ट खाली है और वहीं पर आपके Headphones को आपको कनेक्ट करना है। सो यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर दूं कि जब आप वॉइस चैट करेंगे आपके टीममेट से तो ऐसे में जो हमारे हेडफोन का माइक है वो यूज़ नहीं होने वाला है, बल्कि जो हमारे फ़ोन का इंटरनल माइक है वो यूज़ होगा। सो इसके पीछे रीज़न ये है कि यहाँ पे हम एक 3 पोल Audio Splitter use कर रहे हैं, इसी कारण से जो हमारा headphone jack है वो दो ऑडियो इनपुट्स में स्प्लिट होता है और वहाँ पर माइक स्प्लिट नहीं होता है। और अगर आपको आपके हेडफोन का ही माइक यूज़ करना है वॉइस चैट के लिए तो ऐसे में आप एक 4 पोल Audio Splitter use कर सकते हैं। बट यार 4 पोल Audio Splitter थोड़ा महंगा रहता है और वो इतना जनरली अवेलेबल नहीं रहता, इसीलिए मैं ये वाला आपको 3 पोल Audio Splitter बताया। और फोन का माइक बस वॉइस चैट के लिए यूज़ हो रहा है और जो लाइव स्ट्रीम में आपकी खुद की आवाज़ आएगी उसके लिए हम एक दूसरा माइक यूज़ करने वाले हैं। अब जिन लोगों का बजट कम है वो लोग एक लैविलियर माइक यूज़ कर सकते हैं और अगर आपका बजट हो तो आप एक Condenser mic भी ले सकते हैं। सो अभी इस लैविलियर माइक को हमें हमारे पीसी या लैपटॉप में लगाना है, बट यार यहाँ पे अभी हमारा एक भी पोर्ट खाली नहीं है माइक वाला क्योंकि हमने पहले ही उसमें aux cable को लगा दिया है। सो इसीलिए हम यहाँ पे यूज़ करने वाले एक USB sound card जो करीबन 100 रुपये में आ जाता है। और आपको क्या करना है, वो जो साउंड कार्ड है उसके माइक वाले पोर्ट में बेसिकली इस लैविलियर माइक का जो जैक है उसे प्लग करना है और फिर अब ये जो साउंड कार्ड है वो हमारे पीसी या लैपटॉप में लग जाएगा USB port के अंदर।
सो यहाँ Streamlabs OBS में अगेन हमें एक सोर्स ऐड करना पड़ेगा हमारे Lav mic के लिए। तो आपको ऑडियो इनपुट कैप्चर सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको add a new source instead select करना है और आप इसका नाम रख दीजिए Lav mic, add source. और यहाँ पे आपको अभी इसका जो नाम रहेगा डिवाइस का, माइक्रोफोन में ही आपको USB PNP device select करना है क्योंकि हम साउंड कार्ड यूज़ कर रहे हैं। और ये साउंड कार्ड की एक फ़ायदा यही है कि ये सभी कंप्यूटर्स में डिटेक्ट हो जाता है और ऐसा मुझे आज तक इश्यू नहीं हुआ कि डिटेक्ट ना हो। जो मेरा लाइव माइक है उसकी थोड़ी जो लेवल है उसे कम कीजिए और जितनी भी चीज़ें आप इसमें ऐड कर रहे हैं ना तो आपको लेवल्स को आपके हिसाब से ट्रायल एंड एरर बेसिस पे एडजस्ट करना है। और इसके अलावा यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती है विजेट्स ऐड करने के लिए, जैसे chat box, subscription goal, donation जो आ रहा है वो भी आपका दिखेगा, इंस्टेंट रिप्लाई और काफ़ी चीज़ें हैं और जो भी है ना प्रोफेशनली यूज़ की जाती है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके लिए एक वीडियो बनाऊँ तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता दीजिए।
सो अभी आप देख सकते हैं हमारी सारी चीज़ें कनेक्ट हो चुकी है और जो हमारा सेटअप है वो कुछ इस तरह का दिख रहा है।
और अभी आपको बस गो लाइव पे क्लिक करना है और आपकी लाइव स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो जाएगी।
सो बस यार यही था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करना और नीचे कमेंट करके जो भी आपके डाउट्स हैं आप वो लिख सकते हैं और मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश ज़रूर करूंगा। So thanks for watching and see you in the next one.